नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, आजकल की भाग दौड़ भरी ऐसी लाइफ है दोस्तों कि आप देखते हैं कि किसी भी उम्र का मायने नहीं रह गया है मोटापे के लिए। जी हाँ दोस्तों, आजकल बच्चों का भी वेट बहुत ज़्यादा हो जाता है, औरतों का खास करके जो लोग ऑफिस में बैठते हैं चेयर्स पे पूरे दिन, उनके भी सभी यानी कि हर आयु वर्ग के लोगों को मोटापे की समस्या से जूझना पड़ रहा है दोस्तों। तो इन्हीं सब समस्याओं को देखते हुए आज हम लेकर के आए हैं कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियाँ दोस्तों, जो आप सभी के लिए बेहद लाभकारी साबित होंगी दोस्तों। आप अगर अपने मोटापे को कंट्रोल करना चाहते हैं, क्योंकि एक मोटापा बहुत सारी बीमारियों की जड़ होता है दोस्तों, तो आज एक हम ऐसा देशी नुस्खा लेकर के आए हैं दोस्तों, देशी औषधि लेकर के आए हैं दोस्तों, जो आप सभी के मोटापे को गायब कर देगी। जी हाँ दोस्तों, जीरे में अनेक ऐसे तत्व होते हैं जो शरीर के किसी भी हिस्से पर चर्बी को जमा नहीं होने देते। पेट के निचले भाग की चर्बी कम करने के लिए हम आप सभी को उपाय बता रहे हैं दोस्तों। आज के समय में व्यक्ति हेल्थ के नहीं बल्कि स्वाद के पीछे अधिक भागता है दोस्तों, इसीलिए हम जो घरेलू उपाय आपको बता रहे हैं वो हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी है दोस्तों, तो आप इसे मज़े से अपना सकते हो। इस उपाय में आपको दो चीज़ें इस्तेमाल करनी है दोस्तों, जिनमें पहली है केला और दूसरी है जीरा। ayurveda के अनुसार केला पाचन तंत्र को स्वस्थ बनाए रखता है, अल्सर से बचाता है और शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। वहीं जीरे में अनेक ऐसे तत्व होते हैं जो शरीर के किसी भी हिस्से पर चर्बी को जमा नहीं होने देते, इसीलिए आपको इन दोनों को अपने खान पान में अवश्य शामिल करना चाहिए दोस्तों। और इनको आहार में शामिल करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप इनका मिश्रण तैयार कर लें। तो आइए आज हम जानते हैं कि केले और जीरे के इस अद्भुत मिश्रण को कैसे तैयार करना है। इस मिश्रण को तैयार करने के लिए आप सबसे पहले एक केला लें, फिर आप उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर उसे मैश कर लें। उसके बाद आप तवे पर जीरे को भून लें और पीस कर बारीक कर लें। आपको इस भुने हुए जीरा को मैश किए हुए केले में मिलाना है दोस्तों, और फिर इस मिश्रण को खाना है। ये उपाय आप दिन में कम से कम दो बार अवश्य अपनाएँ। इस मिश्रण का नियमित सेवन शत प्रतिशत आपके शरीर, मुख्यतः पेट के आसपास की लटकी हुई चर्बी को हटाता है दोस्तों। इस उपाय में आपको एक ayurvedic घरेलू चाय को तैयार करना है और उसे भी अपने दैनिक जीवन में जोड़ना है दोस्तों। इस चाय को तैयार करने के लिए आप सबसे पहले दो कप पानी को एक भगोने में डालें और पानी को हल्का गर्म होने दें। इसके बाद आप इसमें एक बट्टा दो चम्मच दालचीनी पाउडर, चार लौंग और एक छोटा टुकड़ा अदरक भी मिला दें और पानी को तब तक उबाल दें जब तक कि ये आधा न रह जाए। उसके बाद तैयार पेय को कुछ देर ठंडा होने के लिए छोड़ दें। जब पेय पीने लायक गुनगुना रह जाए तो आप इसमें एक चम्मच शहद और एक बटा दो चम्मच नींबू का रस मिलाएँ। बस इस तरह आपकी वज़न कम कर देने वाली और शरीर पर जमा अतिरिक्त चर्बी को हटाने वाली चाय तैयार हो जाती है दोस्तों। इस चाय का सेवन आपको दिन में दो बार करना है। पहला तो आप इसे सुबह सुबह खाली पेट पिएँ और दूसरा रात को सोने से आधा घंटा पहले। ये चाय देखते ही देखते आपके शरीर की एक्स्ट्रा चर्बी को रिमूव कर देगी। इसीलिए अब जब भी आपका चाय पीने का मन हो तो आप इसी चाय को पिएँ, क्योंकि इस चाय में आयुर्वेद की पाँच सबसे अधिक इस्तेमाल होने वाली और सबसे कारगर औषधियों का प्रयोग हो रहा है। इसीलिए इस चाय की एक ख़ास बात ये भी है कि ये सिर्फ मोटापा ही नहीं कम करती, बल्कि शरीर को अनेक रोगों से भी बचाती है, जिससे शरीर पूर्ण रूप से हेल्दी रहता है दोस्तों। इस चाय का सेवन आपको दिन में दो बार करना है। पहला तो आप इसे सुबह सुबह खाली पेट पिएँ और दूसरा रात को सोने से आधा घंटा पहले। ये चाय देखते ही देखते आपके शरीर की एक्स्ट्रा चर्बी को रिमूव कर देगी। इसीलिए आपका चाय पीने का मन हो तो आप इसी चाय को पिएँ, क्योंकि इस चाय में आयुर्वेद की पाँच सबसे अधिक इस्तेमाल होने वाली और सबसे कारगर औषधियों का प्रयोग हो रहा है। इसीलिए इस चाय की एक खास बात ये भी है, ये सिर्फ मोटापा ही नहीं कम करती, बल्कि शरीर को अनेक रोगों से भी बचाती है, जिससे शरीर पूर्ण रूप से हेल्दी रहता है दोस्तों। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, हम आप सभी के लिए लेकर के आए थे कुछ महत्वपूर्ण और आपके लिए बेहद ही उपयोगी औषधियाँ जो आप सभी के लिए बेहद कारगर साबित होती हैं दोस्तों। आप सभी बहुत सारे लोग मोटापे से परेशान रहते हैं आज, आज की डेट में दोस्तों, और आपने देखा है कि हर उम्र वर्ग के लोग इससे परेशान रहते हैं। इसीलिए हम आज आप सभी के लिए ये औषधि लेकर के आए थे दोस्तों। अगली बार आप सभी से हम जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।